नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों Indian Polity का आज ये इक्कीसवां लेक्चर है दोस्तों, और आज हम यहाँ पे शुरू करने वाले हैं भाग छः को। भाग छः में हम यहाँ पे राज्य के बारे में जानेंगे, राज्यपाल क्या होता है, मुख्यमंत्री, विधानसभा, विधान परिषद, हाई कोर्ट, ये सारे टॉपिक दोस्तों हम यहाँ पे भाग सिक्स में कंप्लीट करने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों हम आपको भाग पाँच कंप्लीट करा चुके हैं, और यदि आपने भाग पाँच अच्छे से समझ लिया है तो भाग छः आपके लिए पढ़ना बड़ा ही आसान है, क्योंकि जैसे भाग पाँच में राष्ट्रपति होता है वैसे ही राज्य में राज्यपाल होता है, जैसे वहाँ प्रधानमंत्री होता है वैसे यहाँ मुख्यमंत्री होता है, जैसे वहाँ सुप्रीम कोर्ट है वैसे यहाँ हाई कोर्ट है, और इस प्रकार के दोस्तों मतलब ये मिलता जुलता है भाग पाँच और भाग छः। तो यदि आपने भाग पाँच अभी तक नहीं देखा है दोस्तों तो भाग पाँच को एक बार अच्छे से देख लीजिए और उसके बाद आपको भाग छः बड़ा ही आसान लगने लग जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज का लेक्चर शुरू करते हैं, और आज हम यहाँ पे भाग छः में राज्यपाल वाला टॉपिक कंप्लीट करेंगे, राज्य के राज्यपाल के बारे में यहाँ पे जानेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का यहाँ पे लेक्चर शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो भाग छः है जिसमें राज्य के बारे में जानकारी मिलती है, तो इसका जो मतलब भाग छः में कौन-कौन से अनुच्छेद है, अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक। और इस भाग छः में राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधानमंडल जिसमें आपका विधानसभा आ जाएगी, विधान परिषद आ जाएगा, ये सारे टॉपिक इसमें सम्मिलित किए गए हैं अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस के अंतर्गत। तो आज हम दोस्तों यहाँ पर राज्यपाल के बारे में जानेंगे। तो देखो आर्टिकल एक सौ बावन क्या कहता है, तो इसमें तो सिंपल से राज्य की परिभाषा दी गई है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ बावन में क्या है, राज्य की परिभाषा दी गई है। और जो राज्यपाल के बारे में शुरू होते हैं आर्टिकल अनुच्छेद एक सौ तिरपन से, ठीक है। तो देखो अनुच्छेद एक सौ तिरपन क्या कहता है, प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, ये कहता है अनुच्छेद एक सौ तिरपन। तो यहाँ पे तो दोस्तों जब संविधान का निर्माण किया जा रहा था तो उस समय ये लिखा गया था कि राज्यों का एक क्या होगा, राज्यपाल होगा, यानी प्रत्येक राज्य का होना चाहिए एक राज्यपाल। लेकिन बाद में ये देखा गया कि यहाँ पे जरूरत पड़ती, कई बार क्या होता है, माना किसी राज्य के राज्यपाल की अचानक क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है एकदम से। अगर वहाँ पे नया राज्यपाल नियुक्त नहीं किया जा सकता है तो तब तक बगल वाले जो राज्य में राज्यपाल है उसको ये कहा जाता है कि वो तब तक के लिए उस राज्य का राज्यपाल पद भी मतलब संभाले। तो कुल मिला के सातवां संशोधन, यहाँ पे मैं आपको लिख रहा हूँ, सातवां संशोधन कब हुआ था, उन्नीस सौ छप्पन में, जिसमें ये कहा गया कि एक व्यक्ति एक से अधिक राज्य का राज्यपाल हो सकता है, यानी एक व्यक्ति केवल एक ही राज्य का राज्यपाल नहीं हो सकता है, बल्कि एक व्यक्ति दोस्तों एक से अधिक राज्य का राज्यपाल हो सकता है। सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में ये कहा गया।
अब अगर वेतन की बात की जाए, वेतन कौन देगा? क्योंकि राज्यपाल का वेतन तो राज्य सरकार देती है, मतलब वही राज्य देता है। तो अगर ये राज्यपाल दो राज्यों का राज्यपाल है तो तब दोस्तों यहाँ पे वेतन वहाँ पे शेयर किया जाएगा, दोनों राज्य मिलकर उस राज्यपाल का क्या देंगे, वेतन देंगे। अभी मैं आपको वेतन और भत्ते जब बताऊंगा राज्यपाल के इसी वीडियो में, उसमें और डिटेल्स में इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आर्टिकल एक सौ तिरपन समझ में आ गया, राज्यों का क्या होगा, एक राज्यपाल होगा और एक राज्यपाल एक से अधिक राज्य का राज्यपाल हो सकता है। उसके बाद अनुच्छेद एक सौ चौवन, ये क्या कहता है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति। देखो जिस प्रकार से संघ की जो कार्यपालिका शक्ति होती थी राष्ट्रपति में निहित होती थी, ठीक है, औपचारिक रूप से, लेकिन वास्तविक शक्तियां किसके पास है, प्रधानमंत्री के पास है। उसी प्रकार दोस्तों राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति निहित होती है वो राज्यपाल में निहित होती है। जो भी कार्य किए जाएंगे राज्यपाल के नाम से किए जाएंगे, लेकिन दोस्तों वास्तविक जो शक्ति है वो है सीएम यानी मुख्यमंत्री के पास। सारे फैसले कौन लेता है, मुख्यमंत्री लेता है, लेकिन औपचारिक रूप से ये मतलब जो शक्तियां हैं वो राज्यपाल के पास हैं। जैसे अगर हम कार्यकारी शक्तियां या कार्यपालिक शक्तियों की बात की जाए तो जैसे सीएम की नियुक्ति करना या जो भी अन्य अधिकारी हैं, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करना, राज्य निर्वाचन आयोग की नियुक्ति करना, ये सारे इसकी कार्यपालिका शक्ति के अंतर्गत आते हैं। तो राज्यपाल की अभी कार्यपालिका शक्ति, वित्तीय शक्ति, आपात शक्ति और जो भी अन्य शक्तियां हैं इसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे आगे। तो विशेषकर अभी हम अनुच्छेदों पे यहाँ पे चर्चा करते हैं, एक एक अनुच्छेद यहाँ पे पहले समझने का प्रयास करते हैं। तो अनुच्छेद एक सौ चौवन राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है, राज्यपाल में निहित होगी, और इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं व अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। तो इन शक्तियों का प्रयोग राज्यपाल अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करता है। उसके बाद दोस्तों अनुच्छेद 155 कहता है राज्यपाल की नियुक्ति। तो देखो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा, राष्ट्रपति करेगा। राज्यपाल का दोस्तों निर्वाचन नहीं होता है। देखो जैसे संघ में क्या होता है, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का तो निर्वाचन होता है, आपको वहां पे बता रखा है कि किस प्रकार से राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में आपके संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य वहां पे निर्वाचन मंडल में शामिल होते हैं, लेकिन राज्यपाल का दोस्तों कभी भी निर्वाचन नहीं होता है। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है, लेकिन किसकी सलाह पर, पीएम की सलाह पर, ठीक है, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करता है। वैसे पहले यह भी सोचा गया था कि राज्यपाल का निर्वाचन किया जाए, तो इसका एक कारण था कि अगर राज्यपाल का भी निर्वाचन करने लगा जाए तो फिर राज्य में क्या हो सकता है कि दो मतलब मतभेद हो सकते हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच, क्योंकि मुख्यमंत्री का भी निर्वाचन किया गया है, राज्यपाल का भी निर्वाचन किया गया है, तो दोनों में मतभेद ना बढ़े इसलिए राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। राज्यपाल दोस्तों राज्य में क्या होता है, केंद्र सरकार का प्रतिनिधि होता है। प्रतिनिधि किस प्रकार से होता है अब यहाँ पे आप समझने का प्रयास कीजिए। देखो, राज्यपाल की नियुक्ति पीएम की सलाह पर की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। यानी पीएम सलाह देता है, पीएम जिसको चाहे उसको राज्यपाल बना सकता है, उसका नाम वहाँ पे राष्ट्रपति को दे सकता है और राज्यपाल को उसकी नियुक्ति करनी होगी। तो कुल मिला के पीएम केंद्र सरकार में प्रधानमंत्री मुख्य होता है और प्रधानमंत्री की सलाह दी जा रही है, तो अर्थात ये क्या है, केंद्र सरकार का ही प्रतिनिधि होता है राज्य में। तो ये भी जरूरी है। फिर उससे क्या है कि मतलब एक बॉन्डिंग बनी रहती है राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच में। तो राज्यपाल केंद्र सरकार का प्रतिनिधि होता है और राज्य का संवैधानिक प्रमुख भी कहलाता है राज्यपाल। ठीक है, तो यहाँ तक आपका क्लियर हो गया दोस्तों। अब देखो जो राज्यपाल का ये कुल मिला के जो मनोनीत किया जाता है राज्यपाल को, ये पद्धति कहाँ से अपनाई गई? तो ये पद्धति अपनाई गई दोस्तों कनाडा के संविधान से। कनाडा संविधान से ये पद्धति अपनाई गई कि जो राज्यपाल होगा उसकी नियुक्ति या उसको मनोनीत किया जाएगा, उसका निर्वाचन नहीं किया जाएगा। ये कहाँ से ली गई है पद्धति, मतलब नियुक्त करने की पद्धति या मनोनीत करने की पद्धति, तो ये ली गई है कनाडा से। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। ठीक है, अब देखो सलाह ली गई पीएम से, नियुक्ति किसने की? राष्ट्रपति ने। लेकिन इसको शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ दिलाता है राज्यपाल को हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, ये भी आपको नोट करना है, शपथ कौन दिलाता है राज्यपाल को? हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अनुच्छेद 156 क्या कहता है? अनुच्छेद 156 कहता है राज्यपाल का कार्यकाल। तो सामान्यतः दोस्तों जो राज्यपाल का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का होता है, लेकिन पाँच वर्ष से पहले जब मर्जी तब राष्ट्रपति क्या करता है, इस राज्यपाल को वापस बुला सकता है या राज्यपाल के कार्यकाल को समाप्त कर सकता है। तो इसलिए संविधान में साफ-साफ लिखा गया है, अनुच्छेद 156 के वन में ये लिखा गया है कि जो राष्ट्र, जो राज्यपाल है, ठीक है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत राज्यपाल पद धारण करता है। प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत किसके प्रसाद पर्यंत? राष्ट्रपति के। प्रसाद पर्यंत का मतलब होता है जब मतलब इच्छा, राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार वो क्या करता है, पद धारण करता है। जब राष्ट्रपति चाहेगा तो इसको वापस बुला सकता है उस राज्य से।
ठीक है, तो राज्य का कार्यपाल जो कार्यकाल है राज्यपाल का वो क्या है, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत वो पद धारण करता है। उसके बाद अनुच्छेद 156 का दूसरा खंड कहता है दोस्तों कि जो राज्यपाल है वो राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा त्याग पत्र दे सकता है। तो त्याग वो किसे देगा राज्यपाल? राष्ट्रपति को दे सकता है। और यहाँ पे हटाने संबंधी प्रावधान, जैसे राष्ट्रपति को अगर हटाना है तो महाभियोग लाया जाता है, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को हटाना है तो प्रस्ताव लाया जाता है संसद में। उसी प्रकार से उपराष्ट्रपति को भी हटाने के लिए प्रस्ताव लाया जाता है राज्यसभा में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, जो राज्यपाल है उसको हटाने संबंधी प्रावधान का उल्लेख संविधान में नहीं है, क्योंकि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करता है, वहाँ पे कार्य पद धारण करता है और राष्ट्रपति जब चाहे उसे हटा सकता है। तो इसलिए हटाने संबंधी कोई ऐसा यहाँ पे क्या नहीं है, प्रावधान नहीं दिया गया है राज्यपाल के लिए संविधान में, ये भी आपको नोट करना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और अनुच्छेद एक सौ सत्तावन क्या कहता है, राज्यपाल की योग्यता। तो राज्यपाल की योग्यता क्या होनी चाहिए, एक तो भारत का नागरिक होना चाहिए और दोस्तों इसकी जो कम से कम आयु होनी चाहिए 35 वर्ष, यानी राज्यपाल वही बन सकता है जो 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो। तो अगर ये दोनों योग्यताएं हैं तो वो राज्यपाल के लिए क्या है, योग्य है। लेकिन राज्यपाल पद के लिए अगर किसी को राज्यपाल बनना है दोस्तों तो उसके लिए कुछ शर्तें भी है। अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन में राज्यपाल पद के लिए शर्तों का प्रावधान किया गया है। कौन-कौन सी शर्तें हैं? एक तो लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। दूसरा क्या है कि जो राज्यपाल है वो संसद अथवा विधानसभा का सदस्य नहीं होना चाहिए, और अगर वो संसद या विधानसभा का सदस्य है तो उसे त्यागपत्र देना होगा, तब वो फिर राज्यपाल बन सकता है। तीसरी कंडीशन क्या है, उस राज्य का वो निवासी नहीं होना चाहिए। आपने देखा होगा जिस भी राज्य का राज्यपाल होता है वो उस राज्य का निवासी होता ही नहीं है। जैसे महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत क्या है, भगत सिंह कोश्यारी हैं, और भगत सिंह कोश्यारी कहाँ के हैं, उत्तराखंड के हैं। तो उसी प्रकार से अन्य राज्यों के भी आपने राज्यपाल देखे होंगे, कोई भी राज्यपाल उस राज्य का निवासी नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, इसका एक कारण है। माना कभी अगर राष्ट्रपति शासन लग गया, राष्ट्रपति शासन, तो इस समय सारे जो मतलब सारी जो शक्तियां आती हैं वो किसके पास आ जाती हैं, राज्यपाल के पास आ जाती हैं। तो इसका वो फ़ायदा उठा सकता है। वो अपने मतलब जब राष्ट्रपति शासन लागू होता है, जब इसके पास सारी शक्तियां आती हैं तो वो अपनी मर्जी अनुसार अपने जो उसके सगे संबंधी होते हैं उनको वहाँ पे आ, क्या तुरंत वहाँ पे नौकरी लगवा सकता है। तो लेकिन अगर वो दूसरे राज्य में होगा तो वहाँ तो उसका ऐसा कोई हो नहीं सकता है। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे सोच समझकर इसीलिए यहाँ पे ऐसा यहाँ पे प्रावधान किया गया है कि उस राज्य का निवासी नहीं होगा राज्यपाल।
तो ये कुछ प्रमुख शर्तें हैं। तो देखो, योग्यता अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में बताई गई हैं और राज्यपाल पद की जो शर्तें हैं वो अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन में बताई गई हैं। उसके बाद दोस्तों जो अनुच्छेद 159 है वो क्या है, राज्यपाल द्वारा शपथ। तो राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? तो राज्यपाल पद ग्रहण करने से पूर्व संबंधित राज्य के, यानी जिस राज्य का वो राज्यपाल बनने जा रहा है उसके उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ लेता है। तो शपथ कौन दिलाता है? उस राज्य के राज्यपाल को, मतलब जिस राज्य का वो राज्यपाल बनने जा रहा है उस राज्य के हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश उसे शपथ दिलाएगा। तो शपथ का भी हो गया यहाँ पे 159। उसके बाद अनुच्छेद 160, ये क्या कहता है? आकस्मिक परिस्थितियों में राज्यपाल के कार्य। अगर कोई आकस्मिक परिस्थिति आती है तो उस समय राज्यपाल को मतलब कौन-कौन से कार्य दिए गए हैं, किस प्रकार से वो कार्य करेगा, उसका उल्लेख मिलता है अनुच्छेद 160 में। और क्षमादान की शक्ति है दोस्तों राज्यपाल की अनुच्छेद 161 में। यहाँ पे देखो राष्ट्रपति के पास भी क्षमादान की शक्तियां हैं और जिस प्रकार से संघ में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जिस प्रकार से संघ में राष्ट्रपति होता है उसी प्रकार से राज्य में राज्यपाल होता है। तो राज्यपाल को भी दोस्तों यहाँ पे क्षमादान की शक्ति प्रदान की गई है। लेकिन दोस्तों राज्यपाल और राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति में क्या अंतर है? तो एक तो राज्यपाल क्या नहीं कर सकता है, जो फांसी की सजा या जो मृत्युदंड है इसको क्या नहीं कर सकता है, माफ नहीं कर सकता है। जैसे राष्ट्रपति है वो किसी की भी फांसी की सजा है या मृत्युदंड है उसको कंप्लीटली उस सजा को माफ कर सकता है, लेकिन राज्यपाल के पास ये शक्ति नहीं है, ये क्षमादान की शक्ति नहीं है। और दूसरा, यदि कोई क्या है दोस्तों, सैन्य अदालत का मामला है, सैन्य अदालत का मामला है यानी कोर्ट मार्शल का कोई मामला है तो इसको भी वो माफ नहीं कर सकता है। तो राष्ट्रपति और राज्यपाल के पास ये दोस्तों ये अंतर है। राष्ट्रपति के पास जो क्षमादान की शक्ति है वो फांसी यानी मृत्युदंड को भी माफ़ कर सकता है, सैन्य अदालत से संबंधित कोई सजा है तो इसको भी माफ़ कर सकता है, लेकिन राज्यपाल इन दोनों सजाओं को माफ़ नहीं कर सकता है। बाकी जो राज्यपाल है वो मृत्युदंड को क्या कर सकता है, ये आपको नोट करना है। अगर फांसी की सजा है इसको राज्यपाल माफ़ तो नहीं कर सकता है, लेकिन इस सजा में इसकी प्रकृति बदल सकता है, इसको आजीवन कारावास, आजीवन कारावास में बदल सकता है। अगर राज्यपाल चाहे तो फांसी की सजा या मृत्युदंड को ये आजीवन कारावास में बदल सकता है, लेकिन राष्ट्रपति फांसी की सजा को क्या कर सकता है, पूर्ण माफ भी कर सकता है, राज्यपाल नहीं कर सकता। और साथ ही साथ जो राज्यपाल होता है वह केवल दोस्तों जो राज्य सूची, राज्य सूची और जो समवर्ती सूची, समवर्ती सूची से संबंधित विषय है उन पर ही क्षमादान शक्ति का प्रयोग कर सकता है। क्योंकि जो संघ सूची है उस पर तो नियम कानून संसद बनाती है और संघ सूची में जो भी विषय सम्मिलित हैं उनमें क्षमादान शक्ति का प्रयोग सिर्फ राष्ट्रपति कर सकता है। लेकिन जो राज्यपाल है वो राज्य सूची और समवर्ती सूची से संबंधित जो भी विषय हैं उन पर ही क्षमादान शक्ति का प्रयोग कर सकता है। ये आपको नोट करना है। और उसके बाद दोस्तों अनुच्छेद एक सौ बासठ क्या कहता है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार। जो कई बार क्या होता है, यहाँ पे लिखा है राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार उन विषयों पर होगा जिनके संबंध में उस राज्य के विधानमंडल को विधि बनाने की शक्ति है। यानी देखो राज्य की कार्यपालिका शक्ति में यदि विस्तार, विस्तार करना है तो किन विषयों पर विस्तार होगा जिन पर वो नियम कानून बना सकती है, तो ये शक्ति का विस्तार अनुच्छेद एक सौ बासठ में बताया गया है। अब देखो यहाँ से एक चीज़ आपको समझनी है, एक तो जो मैंने आपको वेतन भत्ते के बारे में बताया था, जो राज्यपाल का वेतन भत्ता होता है 3.5 लाख, ये क्या है राज्यपाल में, राज्यपाल का वर्तमान वेतन है। और वेतन का जो निर्धारण करती है वो कौन करती है, संसद करती है। लेकिन राज्यपाल का जो वेतन दिया जाता है वो कौन देता है, तो राज्य सरकार देगी राज्य की संचित निधि से, संचित निधि से। और मतलब राज्य की संचित निधि से दोस्तों राज्यपाल का वेतन दिया जाता है। कितना है वेतन राज्यपाल का, 3.5 लाख। अब यहाँ पे एक और चीज़ है, इसका निर्धारण, इसका निर्धारण कौन कर रही है, संसद कर रही है। लेकिन दोस्तों यदि कोई राज्यपाल दो राज्यों का राज्यपाल है, यानी वो दो राज्यों के राज्यपाल पद को धारण किए हुए हो, तो तब उसका वेतन कौन देगा, क्या एक ही राज्य देगा? नहीं, तब दोस्तों उसका वेतन क्या देगा, आवंटित करेंगे दोनों राज्य। और जिनका राज्यपाल नियुक्त वो किया गया है, माना क्या है यूपी और उत्तराखंड का क्या है राज्यपाल एक ही है, तो इसका दोस्तों वेतन कौन देंगे, ये दोनों राज्य यूपी और उत्तराखंड मिलकर देंगे, आवंटित करेंगे, तब जाके राज्यपाल को वेतन देंगे। और इसका निर्धारण कौन सा राज्य कितना वेतन देता है, इसका निर्धारण कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। अगर एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है कि जो राज्यपाल का वेतन है, अगर सिंपल क्वेश्चन बनता है कि राज्यपाल के वेतन का निर्धारण कौन करता है, तब तो वो संसद करती है। लेकिन अगर एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है कि कोई राज्यपाल, कोई राज्यपाल क्या है, दो राज्यों का राज्यपाल है, तो तब उसके वेतन का निर्धारण यानी कौन सा राज्य कितना वेतन देगा वो कौन निर्धारित करेगा, तो वो दोस्तों राष्ट्रपति निर्धारित करेगा। ठीक है, ये आपको यहाँ पे समझने का प्रयास करना होगा।
अब देखो दोस्तों यहाँ पे अब समझते हैं कि जो राज्यपाल की क्या है शक्तियाँ हैं, कार्यकारी शक्तियाँ, विधायकी शक्तियाँ, यानी विधेयक पे क्या-क्या पावर हैं राज्यपाल की। तो पहले राज्यपाल की कार्यकारी शक्तियों के बारे में जानते हैं। अनुच्छेद एक सौ चौवन में इसका उल्लेख मिलता है। आर्टिकल एक सौ चौवन राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? राज्यपाल में निहित होती हैं, मात्र औपचारिक रूप से, ठीक है। वास्तविक किसके पास है? मुख्यमंत्री के पास। तो देखो क्या-क्या शक्ति हैं। तो एक तो जो राज्यपाल होता है, आर्टिकल एक सौ चौंसठ के तहत वो क्या करता है, राज्यपाल सीएम की नियुक्ति करता है और सीएम की सलाह पर वो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। ये भी इसकी कार्यकारी शक्तियां या कार्यपालिका शक्तियों में आती हैं, एग्जीक्यूटिव पावर में आती हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। जिस प्रकार से पीएम की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, तो उसी प्रकार से सीएम की नियुक्ति भी राज्यपाल करता है। सीएम की नियुक्ति किस प्रकार से करेगा? मतलब, मतलब जिस पार्टी का बहुमत होगा उस बहुमत दल के नेता को ही क्या बनाएगा? मुख्यमंत्री बनाएगा। अब देखो और कौन-कौन सी राज्यपाल की जो कार्यकारी या कार्यपालिका शक्तियों के अंतर्गत आती हैं, कौन-कौन सी शक्तियां हैं। जैसे जो राज्य का महाधिवक्ता होगा, इसकी नियुक्ति भी कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भी राज्यपाल करेगा। और राज्य निर्वाचन आयोग, इसके अध्यक्ष, इसके सदस्यों की नियुक्ति भी कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। लेकिन दोस्तों सलाह किसकी ली जाएगी? सलाह ली जाएगी सीएम यानी मुख्यमंत्री की। मुख्यमंत्री सलाह देगा। मुख्यमंत्री ने बोल दिया कि उस व्यक्ति को राज्य का महाधिवक्ता नियुक्त करो, तो राज्यपाल को करना होगा। सीएम ने कहा कि राज्य लोक सेवा के अध्यक्ष के लिए उस व्यक्ति की नियुक्ति की जाएगी, तो राज्यपाल को करना होगा। तो राज्यपाल के पास दोस्तों मतलब औपचारिक रूप से है, मतलब लगता तो ये कि काम ये कर रहा है, राज्यपाल नियुक्ति कर रहा है, लेकिन वास्तविक काम कौन कर रहा है, वास्तविक शक्तियां किसके पास है, वो है सीएम के पास, क्योंकि सलाह तो सीएम दे रहा है ना इसको। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे समझने का प्रयास करना होगा। अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> उसके बाद जो विश्वविद्यालयों के जो वाइस चांसलर होते हैं, जो राज्य के विश्वविद्यालय होते हैं, उनके वीसी की नियुक्ति कौन करता है, यानी वाइस चांसलर की नियुक्ति भी कौन करता है? राज्यपाल करता है। यहाँ पर मैं केंद्र के विश्वविद्यालयों की बात नहीं कर रहा हूँ, राज्य के विश्वविद्यालयों की बात कर रहा हूँ। यानी राज्यपाल राज्य के विश्वविद्यालयों का क्या होता है? चांसलर होता है। और इनके जो वाइस चांसलर होते हैं विश्वविद्यालयों के, उनकी नियुक्ति भी राज्य के राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है। उसके बाद दोस्तों विधायी शक्ति में, विधायी शक्ति में कौन-कौन सी शक्तियां हैं राज्यपाल के पास? देखो सेम वही शक्तियां हैं जो राष्ट्रपति के पास हैं, लेकिन विधायी शक्ति में एक और एक्स्ट्रा पावर आ जाती है राज्यपाल के पास। एक तो राज्यपाल क्या कर सकता है, जिन राज्यों में विधान परिषद है, देखो विधान परिषद, क्योंकि जो विधानमंडल है इसके भी दो सदन हैं, विधान परिषद और विधानसभा।
अब विधानसभा तो हर राज्यों में है, लेकिन विधान परिषद सभी राज्यों में नहीं है। विधान परिषद उच्च सदन है, विधानसभा विधानमंडल का निम्न सदन है। तो विधान परिषद में राज्यपाल कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? कुल विधान परिषद में जितनी सीटें हैं या जितने सदस्य हैं, कुल सदस्यों की संख्या का एक बटे छः भाग क्या करेगा? राज्यपाल मनोनीत करता है विधान परिषद में। जबकि अगर विधानसभा की बात की जाए तो एक एंग्लो इंडियन सदस्य को यह मनोनीत करता था, लेकिन अब इस एंग्लो इंडियन की नियुक्ति नहीं की जाती है, इसको रोक दिया गया है। ठीक है, अब ये प्रावधान यहाँ पे इसको रोका गया है, तो ये आपको विशेष तौर पर नोट करना है। लेकिन विधान परिषद में एक बटे छः सदस्यों का मनोनयन, मतलब एक बटे छः सदस्यों को मनोनीत कौन करता है? तो राज्यपाल करता है विधान परिषद में। ये आपको, और ये सदस्य दोस्तों या तो साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा, इनमें इनको विशेष अनुभव प्राप्त होना चाहिए या विशेष कार्य इन्होंने इन क्षेत्रों में किया हो, तो इन सदस्यों को मनोनीत करता है राज्यपाल विधान परिषद में, और ये इसकी विधायी शक्तियों में आती हैं। उसके बाद विधानसभा के सत्र को आहूत करना, सत्रावसान करना और विधानसभा को भंग करना, ये कार्य भी किसके अंतर्गत आते हैं? विधायी कार्यों के अंतर्गत आती हैं, और ये राज्यपाल करता है, तो राज्यपाल की विधायी शक्तियों में ये कार्य भी शामिल हैं। ठीक है, लेकिन विधानसभा का भंग या विधानसभा का जो विघटन होगा वो किसकी सलाह पर होगा? सीएम की सलाह पर होगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो, सपोज कोई विधेयक आ गया है राज्यपाल के पास, जैसे विधेयक अगर सेंटर की बात की जाए तो राष्ट्रपति के पास जाता है, और जब राष्ट्रपति उसमें साइन करता है तब वो कानून बनता है। तो राज्य में भी यही होता है, अगर विधेयक विधानसभा में और जिन राज्यों में क्या है द्विसदनात्मक प्रणाली है, विधानसभा और विधान परिषद, तो दोनों सदनों में पास होकर राज्यपाल के पास जाता है और उसके बाद राज्यपाल उसमें क्या करता है, स्वीकृति उसको प्रदान करता है, तब जाके वो कानून बनता है। तो देखो विधेयक पर किस प्रकार से वो अनुमति दे सकता है, तो राज्यपाल या तो विधेयक को स्वीकार करेगा, और जब इसने विधेयक को स्वीकार कर लिया, अपने स्वीकृति कर दे दी है और उस पर हस्ताक्षर कर लिया, तो ये विधेयक बन जाएगा कानून। लेकिन दोस्तों दूसरी क्या कंडीशन है, अगर राज्यपाल देखता है कि ये विधेयक सही नहीं है तो उसको वो स्वीकृति के लिए उसको रोके रखता है, ठीक है, और अगर काफ़ी लंबे समय तक रोक दिया तो वो विधेयक क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। उसके बाद तीसरी कंडीशन क्या है, विधेयक यदि वो धन विधेयक नहीं है, जैसे राष्ट्रपति की भी यही कंडीशन है, अगर धन विधेयक नहीं है तो राष्ट्रपति उसको क्या नहीं कर सकता है, पुनर्विचार के लिए उसको लौटा सकता है। तो उसी प्रकार से यदि विधेयक धन विधेयक नहीं है तो राज्यपाल विधेयक को विधानमंडल के पास पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। लेकिन अगर पुनः विधानमंडल ने बिना परिवर्तन किए या उसमें कुछ परिवर्तन करके विधेयक को पास करके राज्यपाल के पास दोबारा भेज दिया है, पुनः भेज दिया है, तो राज्यपाल को उस पर अपनी स्वीकृति देनी ही होगी। तो देखो ये तीन कंडीशन तो ये तो राष्ट्रपति के पास भी थी, और राज्यपाल के पास भी है विधेयक के संबंध में ये तीन शक्तियाँ। लेकिन दोस्तों यहाँ पे राज्यपाल के पास एक और शक्ति जुड़ जाती है और वो है राज्यपाल विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रख सकता है। देखो राष्ट्रपति तो ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि राष्ट्रपति के ऊपर तो कोई है ही नहीं, सबसे बड़ा पद है राष्ट्रपति का, संवैधानिक पद है जो भारत में। लेकिन राज्यपाल अगर वो देखता है कि यदि यहाँ पे इस विधेयक से हाई कोर्ट की स्थिति खतरे में पड़ सकती है या ये विधेयक संविधान के उपबंधों के विरुद्ध है या जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उनका उल्लंघन किया जा रहा है, उसके विरुद्ध ये विधेयक है या उस विधेयक से राष्ट्रीय महत्व को खतरा बढ़ रहा है, खतरा हो रहा है, तो उन विधेयकों को ये राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रख सकता है और राष्ट्रपति के पास ये विधेयक जाता है। अगर राष्ट्रपति ने दोस्तों इसको पारित कर लिया है तब तो ठीक है, लेकिन राष्ट्रपति ने अगर इसको लौटा दिया है तो पुनः विधानमंडल को इस पर चर्चा करनी पड़ेगी। अगर देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे कंडीशन समझनी है आपको, अगर विधानमंडल ने इस विधेयक को जो राष्ट्रपति के पास गया था पुनर्विचार की, जो राष्ट्रपति के पास विचार के लिए गया था और राष्ट्रपति ने इसको विधानमंडल में पुनर्विचार के लिए भेज दिया है, अगर विधानमंडल ने इसको फिर से पारित करके वो फिर से चला जाता है राष्ट्रपति के पास, तो राष्ट्रपति इसको पारित करने के लिए बाध्य नहीं है। ठीक है, यहाँ पे क्या था, राज्यपाल तो बाध्य है अगर पुनः चला गया। और उसी प्रकार से अगर केंद्र की बात की जाए तो केंद्र की जो सरकार, जो संसद अगर राष्ट्रपति के पास कोई विधेयक पुनः भेजती है तो राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति बाध्य है कि उसे वो क्या करना पड़ेगा, उस पर स्वीकृति देनी होगी। लेकिन दोस्तों राज्य के मामले में ऐसा नहीं है। कोई विधेयक यदि राष्ट्रपति के पास जाता है विचार के लिए और राष्ट्रपति उसे पुनर्विचार के लिए लौटाता है और अगर क्या कर दिया है, पुनः विधानमंडल ने राष्ट्रपति के पास उसको भेज दिया है, नहीं मतलब विधानमंडल तो राज्यपाल के पास भेजेगी, फिर वो राष्ट्रपति के पास जाता है, तो राष्ट्रपति इसके लिए बाध्य नहीं है कि वो उस पर स्वीकृति देगा ही देगा। तो ये चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पे समझनी होगी। अब देखो जो विधेयक पर अनुमति है, ठीक है, आर्टिकल 200 में, अनुच्छेद 200 में इसका उल्लेख मिलता है विधेयक पर अनुमति की जो शक्तियां हैं राज्यपाल की, और जो ये एक्स्ट्रा शक्ति है राज्यपाल की, इसका जो विवरण मिलता है दोस्तों अनुच्छेद 201 में, आर्टिकल 201 में, ठीक है, विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए सुरक्षित रखने की जो शक्ति है राज्यपाल की, उसका उल्लेख अनुच्छेद 201 में मिलता है। अब देखो जो वित्तीय शक्तियां हैं राज्यपाल की वो क्या-क्या हैं, तो एक तो राज्यपाल प्रत्येक वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में वित्त मंत्री द्वारा वार्षिक वित्तीय विवरण या जिसे बजट कहते हैं को राज्य विधानमंडल के समकक्ष रखवाता है। ये कार्य भी किसका है, राज्यपाल का है। ये शक्ति किसके पास है, राज्यपाल के पास है। साथ ही साथ धन विधेयक जो होता है, जिस प्रकार से केंद्र में राष्ट्रपति के पास ये शक्ति है, वित्तीय शक्ति, उसी प्रकार से राज्य में ये राज्यपाल के पास है। तो जो धन विधेयक होता है राज्यपाल की पूर्वानुमति के बाद ही ये राज्य विधानमंडल में प्रस्तुत किया जाता है। बिना इसकी सहमति से अनुदान की मांग भी नहीं हो सकती है। अनुदान आपको बता रखा है दोस्तों काफ़ी डिटेल्स में। तो अनुदान यानी अगर सरकार को किसी इमरजेंसी फंड की ज़रूरत पड़ रही है, मतलब जो बजट है, बजट में जो भी धन, मतलब बजट के दौरान जो धन मांगा गया है, और अगर बजट में एक्स्ट्रा धन की आवश्यकता पड़ रही है बीच में, यानी अनुदान यानी पैसे मांगने पड़ रहे हैं संचित निधि से सरकार को, तो वो बिना राज्यपाल की सहमति से अनुदान की मांग नहीं कर सकती है। और उसके बाद जो भी कोई अप्रत्याशित व्यय होता है उसके वहन के लिए भी राज्यपाल आकस्मिक निधि से अग्रिम धनराशि ले सकता है। तो ये सारी, और साथ साथ जो वित्त आयोग की जो रिपोर्ट होती है वो भी किसको सौंपता है, वित्त आयोग जो अपने रिपोर्ट सौंपता है दोस्तों, ये भी किसको सौंपता है, राज्यपाल को सौंपता है। तो ये सारी वित्तीय शक्तियों के अंतर्गत आती हैं जो कि राज्यपाल के पास वित्तीय शक्तियां हैं। उसके बाद राज्यपाल की जो विवेकाधीन शक्ति हैं, यानी स्वयं के विवेक से वो क्या-क्या कार्य कर सकता है, तो एक तो अनुच्छेद 200 है, वो स्वयं के विवेक से ही राष्ट्रपति के पास के लिए कोई विधेयक को विचार के लिए रख सकता है या राष्ट्रपति के पास वो भेज सकता है, ठीक है, राष्ट्रपति के विचार हेतु। तो ये उसका स्वयं का विवेक है, अगर वो चाहे तो नहीं भेज सकता है, वो स्वयं निर्णय ले सकता है। अगर उसे लगता है कि इसके पास, इसको राष्ट्रपति के पास भेजा जाना जरूरी है, तो वो उसको राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित रखता है और उसको राष्ट्रपति के पास भेजता है अनुच्छेद 200 के तहत, 201 के तहत, ठीक है, अनुच्छेद 201 के तहत हो गई आर्टिकल 201। और उसके बाद अनुच्छेद 356 के तहत दोस्तों ये राष्ट्रपति शासन की अनुशंसा कर सकता है। यदि किसी राज्य में क्या हो रहा है, संविधान मतलब ये देखा जा रहा है कि वहाँ की जो सरकार है वो संविधान का उल्लंघन कर रही है, वहाँ पे संविधान मतलब संविधान पे कोई आंच आने वाली है, संविधान खतरे में पड़ सकता है, तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगाने की अनुशंसा कौन करता है, तो वो करता है उस राज्य का राज्यपाल। तो ये भी क्या है, राज्यपाल की विवेकाधीन शक्ति के अंतर्गत आती है। अनुच्छेद 356 में राष्ट्रपति शासन के बारे में बताया गया है और ये भी बताया गया है कि इसकी अनुशंसा कौन कर सकता है, उस राज्य का राज्यपाल जिस राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाना है। उसके बाद दोस्तों एक अन्य शक्ति आती है राज्यपाल की, अध्यादेश। देखो राष्ट्रपति भी अध्यादेश जारी कर सकता है और उसी प्रकार से राज्यपाल भी अध्यादेश जारी कर सकता है। तो देखो यदि राज्य विधानमंडल का सत्र चल नहीं रहा है, जैसे अगर मैं बात करूं, आजकल क्या चल रहा था, कोरोना चल रहा था। कोरोना के दौरान अगर जिस समय सत्र नहीं चल रहा था, और अगर राज्य सरकार चाहती है और राज्य सरकार को किसी विशेष कानून की आवश्यकता पड़ रही है और वो कानून लाना जरूरी है, लेकिन कानून दोस्तों तभी बनाया जा सकता है, मतलब विधेयक तभी पारित किया जा सकता है जब क्या है, विधानसभा सत्र क्या है चल रहा हो। जिन राज्यों में द्विसदनात्मक पद्धति है, प्रणाली है, दोनों सदनों की मंजूरी जरूरी है, तब जाके कोई विधेयक लाया जा सकता है, कोई कानून बनाया जा सकता है। लेकिन अगर दोस्तों यहाँ पे क्या है, सत्र ही नहीं चल रहा है, तो फिर कानून कैसे बनाया जाए? तो सरकार जाती है राज्यपाल के पास और राज्यपाल को कहती है कि हमें मतलब इस विषय पे कानून बनाना है। तो राज्यपाल दोस्तों उस विषय पे कानून बनाता है और उसको क्या कर देता है, मतलब उसको अध्यादेश कहा जाता है, और उस अध्यादेश को जारी कर सकता है। और ये जो शक्ति है राज्यपाल की अनुच्छेद 213 में इसका उल्लेख है, यानी राज्यपाल की जो अध्यादेश जारी करने की शक्ति है वो किसमें है, अनुच्छेद 213 में। और ये जो कानून है दोस्तों छः सप्ताह तक वैध रहता है, छः सप्ताह तक, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। तो कुल मिला के अगर सदन के जो सत्र नहीं चल रहे हैं तब राष्ट्र तब राज्यपाल को ये शक्ति दी गई है, तो वो अध्यादेश क्या कर सकता है, जारी कर सकता है अनुच्छेद 213 के तहत। तो दोस्तों ये कुछ प्रमुख शक्तियां थी राज्यपाल की, और राज्यपाल के बारे में जो भी प्रमुख अनुच्छेद थे काफ़ी डिटेल से मैंने आपको हर चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन करके समझा दी है। और राज्यपाल का टॉपिक दोस्तों यहीं पे आपका समाप्त हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये सीरीज पसंद आ रही होगी, और राज्यपाल वाला टॉपिक आपको समझ आया नहीं आया कमेंट में दोस्तों अपनी राय जरूर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।